हेलो फ्रेंड्स मैं इस पनीत रहीला मैं टेली ट्रेयन हूँ बाकिया कॉंट्री से नोट्री को जानता हूँ टेली के मैं आपको कुछ शोटकर्स बताऊंगा इस प्रकाह है आप वापस वहीं आएंगे जहां से आपने मूव कर दिया तो आप गेटविफ टेली पे वापस आ जाएंगे आप अगर किसी वाउचर में है तो वाउचर से सिधा आप गेटविफ टेली पे आ जाएंगे थार्ड ओप्शन है जो शोटकर्स की है और प्लस के जो कंपनी मेनु आप खोलते हैं वो आपको माउस से क्लिक करने के जो तनी आप ओल के से भी उपन कर सकते हैं और फॉर्थ ओप्शन है ओल प्लस वाई मैंज कंपनी डेटा कंपनी डेटा मैंज करने के लिए आप और ओल्डवाई की कमण्ड कि किजिए आपको देटा पर किक करने के जो आप ओल वाई से उसे यूस कर सकते हैं फिफ्थ जो shortcut की है वो all plus z है जो exchange company data है जैसे हम synchronization करते हैं उसके लिए या फिर आप ही निवे सिंग करते हैं उसके लिए हमारे को all z प्रेस करना पड़ेगा exchange में जाने के लिए तो आप all z प्रेस कर सकते हैं सिक्स्त उप्षयन है all plus o आप import करने के लिए all plus o का use कर सकते हैं अगर आपको कही xml फाइल या excel फाइल इंपोर्ट करने हैं जो आपने को utility ले रखी है तो आप all plus o का use करके उस feature को use कर सकते हैं आपको click करने की जुरुत नहीं है all plus e के आप export किसी भी चीज़ को all e से export कर सकते हैं यहाँ पर आप control e की भी help ले सकते हैं पर दोनों में minus ना difference है 8th option है all plus f3 आप किसी भी company सपोज आप किसे company already open है टेली प्राइम पे आप दूसरी company open करना चाहते हैं तो आप all f3 use कर सकते हैं जो tellie rp9 में भी working करती थी same as it is tellie prime में भी working करती है old plus z आप किसी भी invoice को अगर open करते हैं तो आप उसे zoom करने के लिए old z की help ले सकते हैं उससे का अगर invoice maximum zoom हो सकता है आप इससे जादा अगर zoom करना चाहिए तो आप control के सब plus की दवाईए और control के सब minus की से अब वापस आ सकते हैं control plus r से आप किसी भी entry को remove कर सकते हैं tellie rp9 में अगर आपको remove करना था तो आप old r से करते थे old plus f1 आप किसी भी report में जाते हैं तो अगर आपको इसकी detail view देखना है तो आप old f1 की help से देख सकते हैं क्योंकि अभी tellie prime में f1 जो use हो रहा है वो help के लिए use होता है बट आप अगर normally old f1 प्रेस करेंगे तो आपको वो काम करेगा वो highlighted नहीं होगा यूज होगा I hope आपको ये video पसंद आई होगी welcome to my youtube channel मेरे चैनल को subscribe किजिए अगर अपी तक आपने नहीं किया है like कीजिए and share करना ना भूले thank you so much